Welcome my dear student, this is Sanjeev Jha, your online tutor, and today we are going to discuss the third and most important type of muscular tissue, that is cardiac muscular tissue. Yes बच्चों, आज जो हमारा टॉपिक रहेगा वो बेसिकली cardiac muscular tissue के कुछ इंपॉर्टेंट की पॉइंट पे फोकस करेंगे, जैसे कि इसका डेफिनेशन कैसे है, ओके, इसको डिफाइन कैसे करते हैं, इसका स्ट्रक्चर कैसा है, साथ ही साथ इसके लोकेशन यानी हमारे बॉडी में कहाँ पाया जाता है, इसके डिफरेंट क्या-क्या फंक्शन परफॉर्म करते हैं, एंड डिफरेंट नेम जिसमें बच्चे खासकर बहुत परेशान होते हैं, वो डिफरेंट नाम क्या-क्या हैं। तो without wasting our time let's start बच्चों। तो चलिए बच्चों, मैं आपका क्वेश्चंस क्लियर करता हूं कि cardiac muscular tissue क्या है। एक्चुअली cardiac muscular tissue, जैसा कि आपको इस स्लाइड में दिख रहा होगा, cardiac muscular tissue एक तरह का मस्कुलर टिश्यू है, यानी ह्यूमन बॉडी या किसी भी एनिमल बॉडी में हम जानते हैं ऑलरेडी, जो इस सीरीज़ को देख रहे हैं उन्हें मालूम होगा कि मस्कुलर टिश्यू जो है वो बेसिकली तीन टाइप के होते हैं, एक स्केलेटल मस्कुलर टिश्यू, दूसरा स्मूथ मस्कुलर टिश्यू और तीसरा cardiac muscular tissue. तो cardiac muscular tissue क्या हो गया, ये जो मस्कुलर तीन तरह के मस्कुलर टिश्यू थे उनका एक टाइप है और ये बहुत ही important third and most important type है। मोस्ट इंपॉर्टेंट टाइप क्यों है बच्चों? क्योंकि इसी के बगैर, इसी से हमारा जो हार्ट है वो बना हुआ है, ठीक है, यानी इसी के लिए हम जिंदा हैं। अगर ये हमारे बॉडी में नहीं पाया जाएगा तो we can't live without it, okay. तो मस्कुलर टिश्यू, जो cardiac muscular tissue है वो इसीलिए बहुत important type of muscular tissue है। क्लियर हुआ बच्चों? तो और जिन बच्चों को ये नहीं समझ में आ रहा कि मस्कुलर टिश्यू क्या है और इसके टाइप क्या है, जैसे स्केलेटल, स्मूथ, तो घबराने वाली कोई ऐसी बात नहीं है, क्योंकि मैंने इन सब टॉपिक पे अलग-अलग वीडियोस बना रखे हैं और जिसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, you can go through, okay. तो आज हम फोकस करते हैं the third and most important type of muscular tissue, that is cardiac muscular tissue, okay बच्चों। तो इसमें जो सबसे परेशानी की सवाल आता है, जो बच्चे बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं, वो होते हैं इनके नाम पे, क्योंकि cardiac muscular tissue के बहुत सारे नाम हैं जिसकी वजह से बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। तो आज आपका सारा का सारा कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे कार्डियक मसल्स के डिफरेंट नाम लिख के रखे हैं। बेसिकली ये जो बहुत सारे नाम होते हैं, लेकिन तीन नाम मैंने यहाँ पे लिख के रखे हैं जिसका नाम बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। तो कार्डियक मस्कुलर मतलब इनवॉलंटरी मसल भी कह सकते हैं उसको, आ, फिर उसे हम स्ट्रेटेड मसल टिश्यू भी कह सकते हैं, और तीसरा जो नाम दिया गया है उसको नाम दिया अनट्रिंसिकली, अनट्रिंसिकली और सेल्फ कंट्रोल्ड मसल टिश्यू। तो ये तीन नाम किसके नाम है? Cardiac muscular tissue के ही डिफरेंट different names हैं। आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा different names और कंफ्यूजन अब नहीं होगी। ठीक है बच्चों, तो इसको क्यों कहते हैं हम इसको एक्सप्लेन करेंगे वीडियो के अंत में, आप बने रहिए। आगे हम भी समझने में, सॉरी लोकेशन अगर जान लेंगे तो हम इसका डेफिनेशन करने में भी हमें बहुत आसानी होगी। तो सबसे पहले जान लेते हैं कहाँ ये लोकेटेड है। तो बहुत ही ईजी तरीके से मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ आप लोगों की तरह, जैसा कि दिख रहा है आपको where it is located. If someone ask where the cardiac muscular tissue is located, तो बेसिकली हमारे हार्ट में लोकेटेड होता है। ओके, cardiac muscle tissue इसीलिए इंपॉर्टेंट है। मैंने अभी बताया था कि cardiac muscular tissue एक most important type of muscle tissue है। क्यों? क्योंकि हार्ट, अगर हार्ट नहीं रहेगा, दिल नहीं धड़केगा, दिल नहीं रहेगा, दिल धड़केगा नहीं, तो क्या हम जिंदा रह सकते हैं? Not possible, right. तो सबसे पहले सवाल आता है कि ये हमारे हार्ट में पाया जाता है, इसका लोकेशन कहाँ है? हमारे हार्ट में। और स्पेसिफिकली बोले तो हार्ट के मायोकार्डियम लेयर में पाया जाता है बच्चों। तो घबराओ नहीं, मायोकार्डियम क्या होता है मैं बता रहा हूँ आपको, ठीक है। तो हार्ट के मायोकार्डियम लेयर में पाया जाता है। तो सबसे पहले देखिए आपको यहाँ पे ये हार्ट दिख रहा है, हार्ट का ये वॉल अगर हम यहाँ पे लाते हैं, ठीक है, तो मैं इसका एक ड्राइंग कर देता हूँ यहाँ पे, ठीक है, इस तरह का वॉल के अगर ये मैं काट के लाता हूँ, ये वाला वॉल, ये आप देखो तो आपको इसको थ्री पार्ट दिखाई देंगे। तो आउटर जो ये पार्ट दिख रहा है इसको हम कहते हैं एपिकार्डियम। क्या कहते हैं बच्चों? आउटर लेयर को क्या कहा जाता है? एपिकार्डियम, जो कि आउटर प्रोटेक्टिव लेयर होता है एपिकार्डियम। उसके बाद सबसे इनर लेयर होता है जिसे हम इंडोकार्डियम कहते हैं, जिसका नाम दिया गया है इसको, ये थिन लेयर होता है, सबसे थिन लेयर होता है। और बीच वाला जो पोर्शन है दैट इज मायोकार्डियम, ओके, ठीक है, ये वाला जो पोर्शन दिख रहा है दैट इज मायोकार्डियम। यही मिडिल लेयर होता है जो जहाँ पे क्या होता है हमारा cardiac muscular tissue present रहता है। क्लियर हुआ बच्चों? तो मायोकार्डियम कहाँ लोकेटेड रहता है? द, तो यहाँ पे है देखो मायोकार्डियम, मैंने लिख के रखा है। मायोकार्डियम क्या होता है? The muscles of the heart which make up the middle and thickest layer of the heart wall is known as myocardium. तो सबसे पहले हम जान लेंगे कि जो cardiac muscular tissue है वो कहाँ पाया जाता है? मायोकार्डियम, हार्ट के मायोकार्डियम लेयर वो वॉल में पाया जाता है। तो ये पहला चीज़ क्लियर हो गया कि मायोकार्डियम में पाया जाता है हार्ट के। तो ये मायोकार्डियम क्या है, तो मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन किया है मायोकार्डियम क्या है।
ठीक है, तो मायोकार्डियम द मिडिल लेयर, यहाँ पे लिख के रखा है मैंने, देखिए मायोकार्डियम क्या है, the muscles of the heart which make up the middle and the thickest layer of the heart wall. Heart wall के तीन, हार्ट जो वॉल है उसके तीन लेयर होते हैं, एपिकार्डियम, मायोकार्डियम एंड इंडोकार्डियम। तो जो मिडिल थिक लेयर होता है उसके अंदर जो सेल्स पाए जाते हैं उस सेल्स को हम, अ, cardiac muscular tissue कहते हैं। यानी कार्डियोमस्कुलर टिश्यू कहाँ पाया जाता है, क्लियर हो गया बच्चों, कोई डाउट नहीं है। मायोकार्डियम क्या है वो भी क्लियर हो गया। ओके बच्चों, दैट्स ऑल, यही हमें बताना था ताकि अब आपको डेफिनेशन बताने में बहुत ही ईजी होगी। चलिए अब हम बात कर लेते हैं डेफिनेशन की, जो आपको समझने में बहुत ही ईजी होगा। तो here we go, the definition of a, uh, cardiac muscular tissue. How we define? As you see, the striated involuntary muscles present in the myocardium of the heart wall is known as the cardiac muscular tissue, या फिर हम इसको involuntary muscle भी कह सकते हैं, या फिर सेल्फ कंट्रोल मसल टिश्यू भी कह सकते हैं। ठीक है, तो हमने क्या कहा, कैसे डिफाइन करेंगे, डेफिनेशन कैसे लिखोगे, आ, कि वो मसल टिश्यू, वो मसल टिश्यू जो इनवॉलेंट्री रहते हैं। इनवॉलेंट्री क्यों बच्चों? हमने इसके पहले पढ़ा था स्केलेटल मस्कुलर टिश्यू, वो वॉलेंट्री रहता है। वॉलेंट्री मतलब आप जैसा चाहते हो वैसा आप उस मसल्स को मूव करा सकते हो। बट ये जो मसल्स है, ये मसल मतलब cardiac muscular tissue, ये जो है ये इनवॉलेंट्री है, मतलब आपके विल पे काम नहीं करेगा। ठीक है, आप चाहो तो दिल का धड़कना बंद हो सकता है? नहीं, है ना। आप चाहो तो दिल का धड़कना बंद नहीं कर सकते हो, यानी आपके विल पावर पे ये डिपेंड नहीं करता है, आप चाह के भी इसको रोक नहीं सकते। तो ऐसे functions जो हम हमारे कंट्रोल में नहीं रहते हैं उसे हम इनवॉलेंट्री कहते हैं। तो ये मसल्स भी क्या होता है, हमारे कंट्रोल में नहीं रहता है, इसीलिए इसे involuntary मसल कहते हैं। समझ में आ गया। और दूसरा, अ, जो टर्म है वो स्ट्रे-, स्ट्राइटेड। तो स्ट्राइटेड आप जानते ही हो, इसके पहले भी पढ़ चुके हो कि वो सेल जिसमें एक लाइट और एक डार्क बैंड पाया जाता है, तो उसे हम स्ट्रेटेड कहते हैं, उस बैंड को मिला के। ठीक है, light and light and dark band together is known as striated, right. तो हमने क्या देखा, ये मसल्स यानी कौन से मसल्स की बात हो रही है, a type of muscle tissue, okay, muscle tissue present in the myocardium, जो हार्ट के मायोकार्डियम में ऐसा टिश्यू जो स्ट्रेटेड होता है, इनवॉलेंट्री होता है और मायोकार्डियम, हार्ट के मायोकार्डियम लेयर में पाया जाता है, उसे हम, अ, cardiac muscles tissue के नाम से कह सकते हैं, या फिर involuntary मसल्स कह सकते हैं, या फिर सेल्फ कंट्रोल मसल टिश्यू, कुछ भी। अगर आपको एक पता चल गया, cardiac muscular tissue का डेफिनेशन पता चल गया, तो वही डेफिनेशन आप इनवॉलेंट्री के लिए भी यूज़ कर सकते हो, सेल्फ के लिए भी यूज़ कर सकते हो। तो I hope आपका ये जो डेफिनेशन था वो आपको क्लियर हो गया होगा। फिर भी अगर आपको कोई डाउट लग रहा है तो can inbox me, I can definitely help you out. Okay बच्चों, तो हमने जो जो पढ़ा, अब हम उसके नेक्स्ट पढ़ते हैं। जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है स्ट्रक्चर, यानी ये बना कैसे है।
कौन-कौन सेल हैं या कैसे कैसे बने हैं, इसके बारे में हम थोड़ा नॉलेज ले लेते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट वन, जैसे कि आप देख रहे हो कि cardiac muscle tissue is made up of a branch fibre. कैसे आ, से बना हुआ है? ब्रांच फाइबर, यानी इसके ब्रांच देखो, ये ब्रांच दिख रहे हैं, है ना, ऐसा ही एक था ये ब्रांच। तो ब्रांच फाइबर से बने हुए हैं या सेल से बने हुए हैं, जिसका नाम है बच्चों यस कार्डियोमायोसाइट्स। यानी किस तरह के सेल से बने हुए हैं cardiac muscular tissue? तो cardiac muscular tissue is composed of a cardiomyocytes. ये सेल का नाम है जिससे मस्कुलर cardiac मस्कुलर टिश्यू बना है। क्लियर बच्चों? और ये मायोकार्डिक ब्रांच्ड होते हैं। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। पहला वाला क्लियर हुआ। दूसरा, कार्डियोमायोसाइट्स आर लॉन्ग, जैसे कि आपको दिख रहा है लंबे दिख रहे हैं। नॉन ट्रैप टैपरिंग, टैपरिंग मतलब क्या होता है? कोना, माने अंदर साइड वाला चिपके होते हैं, कोने जो होते हैं, जैसे ये सेल है इसके कोने ऐसे चिपके रहते हैं इस तरह से, ठीक है, नुकीले होते हैं एक तरह से हम कह सकते हैं, ठीक है। तो नॉन टैपरिंग नहीं दिख रहा है आपको, देख लीजिए यहाँ पे नॉन टैपरिंग नहीं है, है ना, नुकीले नहीं है। सिलिंड्रिकल, सिलिंड्रिकल शेप में दिख रहा है आपको, ठीक है। सिंगल न्यूक्लिएटेड होता है, यस बच्चों, सिंगल न्यूक्लिएट मतलब एक ही न्यूक्लियर पाए जाते हैं, ठीक है। इसके पहले हमने पढ़ा था कि मल्टी न्यूक्लिएटेड होते हैं दूसरे जो स्केलेटल मसल टिश्यू हैं, बट cardiac मस्कुलर टिश्यू में न्यूक्लिएटेड होते हैं और इनके अंदर माइटोकॉन्ड्रिया भी पाया जाता है बच्चों। समझ में आया? तीसरा चीज़ कि alternative light and dark band are present. यहाँ पे भी आपको एक लाइट और एक डार्क, एक लाइट एक डार्क बैंड आपको देखने को मिलेगा, मतलब स्ट्रेशन यहाँ पे भी आपको देखने को मिलेगा। क्लियर ये पॉइंट भी? चलिए नेक्स्ट पॉइंट की बात कर रहे हैं कि each branched fibre surrounded by sarcolemma. आपको याद है बच्चों सार्कोलीमा क्या है? यस, सार्कोलीमा द ये जो सेल वॉल होता है, राइट, इस सेल वॉल को हम क्या कहते हैं? सार्कोलीमा कहते हैं, राइट। इसके जो सेल का तो वॉल होता है ना, तो सेल वॉल को हम क्या कहते हैं? Sarcolemma. Good. And contain with a cytoplasm, इसके अंदर जो साइटोप्लाज्म होता है उसको नाम दिया गया है सैक्रोप्लाज्म, सॉरी सार्कोप्लाज्म, ठीक है। इसके बाद दे आर involuntary, मैंने बताया कि ये इनवॉलेंट्री होते हैं, क्यों होते हैं बताया था अभी, सेल्फ कंट्रोल्ड होते हैं, इनको कोई बाहर से कंट्रोल नहीं करता है, ये अपने आप कंट्रोल करते हैं। जैसे दिल जो धड़कता है रिदम वे से, ठीक है, उसका रिदम जो है ये खुद कंट्रोल करता है, ठीक है। दिल का धड़कना जो है कितनी बार धड़कता है टाइम एक मिनट के अंदर, तो वो खुद ये कंट्रोल करता है, कोई बाहर से नहीं कंट्रोल करता है, इसीलिए सेल्फ कंट्रोल है और इनवॉलेंट्री है, ठीक है। और they are present only in the heart, right बच्चों, आपने सही सुना, ये बॉडी में कहीं नहीं पाया जाता है, सिर्फ और सिर्फ हार्ट में पाया जाता है, यानी हार्ट को छोड़ के और कहीं भी ऐसा पार्ट नहीं है जहाँ पे cardiac मस्कुलर टिश्यू पाए जाते हैं।
ठीक है बच्चों, तो ये था हमारा इसके स्ट्रक्चर के बारे में। आई होप मैंने क्रिस्टल क्लियर किया होगा आपको इसके बारे में। ओके बच्चों, तो अब हम जान लेते हैं इसके डिफरेंट functions कि ये हमारा फंक्शन क्यों परफॉर्म करता है, क्या परफॉर्म करता है। तो चूँकि ये हार्ट से जुड़े हुए हैं तो हार्ट का जो फंक्शन है वही बेसिकली इसका फंक्शन होता है। तो चलिए देख लेते हैं फंक्शन ऑफ cardiac muscle क्या कहता है। फर्स्ट जो पहला ही चीज़ है वो बताता है कि cardiac muscle मसल्स जो है वो कॉन्ट्रैक्ट एंड रिलैक्स करते हैं। कैसे करते हैं? रैपिडली, मतलब बहुत जल्दी जल्दी करते हैं, और रिदमिकली करते हैं, मतलब रिदम के साथ करते हैं, है ना, एंड टायरलेसली। ठीक है, तो तीन तरह से जो cardiac muscles tissue हैं वो तीन तरह से काम करते हैं, सॉरी कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्सेशन करते हैं। कैसे कैसे? रैपिडली मतलब बहुत तेज, रिदमिकली मतलब एक सुर से, एक लय से, और टायरलेसली थकते नहीं हैं, है ना। इसके पहले हमने पढ़ा था स्केलेटल मस्कुलर टिश्यू जो थोड़ा काम करने पर थक जाते थे, है ना, तो ये थकते नहीं हैं। क्यों नहीं थकते बच्चों? इसका कारण भी है। इसका कारण एक क्वेश्चंस भी आता है कि आ, क्यों नहीं थकते हैं ये। तो कारण ये है कि हमने अभी पढ़ा था इसके स्ट्रक्चर में कि एक तरह का ये किस तरह के सेल से बने होते हैं cardiac muscular tissue. Cardiac muscular tissue जो सेल से बने थे उसका नाम था मायोकार्डियम, राइट, सॉरी कार्डियोमायोसाइट्स। क्या पढ़ा था हमने? कार्डियोमायोसाइट्स। ये सेल है जिससे हमारा cardiac muscular tissue बना हुआ है। इसमें वो गुण है, वो क्वालिटी है जिसकी वजह से ये टायर माने कभी भी थकता नहीं है, टायरलेसली वर्क करता रहता है। ठीक है, throughout a life time. Clear बच्चों? तो they contract endlessly from early embryonic stage until death, यानी जब गर्भावस्था में होता है उस समय स्टार्ट होता है इसका काम, मतलब रिदमिक टायरलेसली काम करना, और जब तक डेथ नहीं होता है तब तक ये काम करते रहते हैं। ठीक है, किस तरह से? Rapidly, rhythmically and tirelessly throughout from the early stage to the until death. ठीक है बच्चों, तो उसके पहले अगर ये रुक जाएगा तो मनुष्य का जीवन भी रुक जाएगा। क्लियर? तो इसीलिए ये जीवन भर, आजीवन, जब तक आदमी जिंदा रहता है या कोई भी एनिमल जब जिंदा, जब तक जिंदा रहता है तब तक cardiac मसल्स क्या करते रहते हैं? रैपिडली, रिदमिकली और टायरलेसली कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन करते रहते हैं। यही इनका काम है, फर्स्ट काम। ठीक है, और दूसरा फंक्शन देख लेते हैं, the contraction and relaxation of the heart muscle help to pump and distribute blood to the various part of the body. और यही कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन हार्ट में जो मसल्स हैं, मतलब cardiac muscles tissue जो है, उसी के कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन से क्या होता है, हमारे जो बॉडी में है, जो सॉरी, जो यानी क्या कहेंगे, हमारे हार्ट के जो मसल्स हैं वो हेल्प करते हैं पंप करने में और डिस्ट्रीब्यूट करने में ब्लड को, यानी ब्लड को हमारे बॉडी से, सॉरी हमारे हार्ट से पंप करके बाहर निकाल के पूरे बॉडी में, बॉडी के डिफरेंट पार्ट में ये डिस्ट्रीब्यूट कर देता है। किसका? ये हार्ट मसल्स या फिर cardiac मसल्स का ही ये काम है, ठीक है। यानी cardiac मसल्स कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन करता है, जिससे हमारा हार्ट क्या कर सकता है, पंप कर सकता है ब्लड को और पूरे बॉडी में ये डिस्ट्रीब्यूट करता है। तो इसीलिए मैंने स्टार्ट में ही कहा था कि cardiac muscular tissue बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब समझ में आया इसका इंपॉर्टेंस? तो that is the main two function that is perform by the cardiac muscular tissue. I hope all of you understood. Okay बच्चों, तब आगे बढ़ते हैं कि आपको नाम तो पता ही था, या मैंने पहले ही बता चुका था कि डिफरेंट नेम है। अब क्यों है ये डिफरेंट नेम, जैसे इनवॉलेंट्री, स्ट्रेटेड या सेल्फ कंट्रोल, ये अलग-अलग नाम क्यों दिए हैं cardiac muscle के? ये तो सारे, सारे के सारे के सारे क्या हैं, सारे के सारे cardiac मसल्स हैं। क्या कहा मैंने, सारे के सारे cardiac muscular tissue हैं, लेकिन इसके नाम डिफरेंट क्यों हैं? तो अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ, इसका रीज़न देने जा रहा हूँ कि इसके डिफरेंट डिफरेंट नाम क्यों हैं। तो let's start with the involuntary muscle tissue. Here it is. तो पहले में आपको दिख रहा होगा कि they are called as a involuntary muscles tissue. तो अब तक आपको पता चल गया होगा कि क्यों इनवॉलेंट्री मसल्स कहते हैं, क्योंकि it is not controlled by our will. मैंने स्टार्ट में बताया था कि ये हमारे कंट्रोल में नहीं रहता है, यानी हम जैसा चाहते हैं वैसा इसको हम नहीं कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। और साथ ही साथ इट कंट्रोल बाय कौन सा, कौन कंट्रोल करता है, region of the brain stem and the hypothalamus. तो एक ब्रेन स्टेम और हाइपोथैलेमस का एक पार्ट है, वहाँ से ये कंट्रोल होता है, ये हमारे कंट्रोल में नहीं रहता है। That's why it is known as involuntary muscle tissue. Clear हुआ बच्चों पहला चीज़? ओके, चलो दूसरा कि cardiac muscle tissue को हम क्या कहते हैं, इंट्रिंसिकली या फिर सेल्फ कंट्रोल मसल टिश्यू भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? Because the normal cardiac rhythm of the heart, heart देखो एक बीट पे चलता रहता है, धक धक धक, तो ये बीट जो होता है नॉर्मल कार्डियक रिदम, इसी को नॉर्मल कहते हैं। जब आप नॉर्मल अवस्था में रहते हो, बैठे रहते हो, शांत से बैठे रहते हो या शांत से, माने आप नॉर्मल जब कार्डियक रिदम रहता है, जब दौड़ते नहीं हो, कोई हार्ड वर्क नहीं करते हो, तब जो रिदम रहता है हार्ट बीट का, ठीक है, हार्ट बीट जो हम कह सकते हैं, उसको सेट करता है specialised pacemaker cardiac muscle cells, यानी कार्डियोमायोसाइट्स। देखो कार्डियोमायोसाइट्स क्या करता है, इस रिदम को यानी हार्ट बीट को क्या करता है, ये कंट्रोल इसी के द्वारा होता है। इसी टाइप के सेल्स इस बीट को कंट्रोल करते हैं, इसीलिए इसे सेल्फ कंट्रोल, ठीक है। क्योंकि ये कार्डियोमाइट कार्डियोमायोसाइट्स कहाँ होते हैं? हार्ट में पाए जाते हैं, हार्ट के अंदर ही होते हैं। तो हार्ट का जो रिदम रिदम है वो सेट करता है, हार्ट के अंदर ही जो सेल्स पाए जाते हैं कार्डियोमायोसाइट्स, वही इसको कंट्रोल करता है उस बीट को, इसीलिए इसे इंट्रिंसिकली या फिर सेल्फ कंट्रोल मस्कुलर टिश्यू कहते हैं। क्लियर बच्चों? वेरी गुड। तो आगा, आगे बढ़ते हैं, जो आप जानते ही हो, due to the present of striation, striation पाए जाने की वजह से, मतलब डार्क और लाइट बैंड पाए जाने की वजह से इसका नाम स्ट्रेटेड मसल टिश्यू भी कहा गया है। तो that is the all about the different name and why they are so called. Is it clear all of you? Very good. तो अब हम एक समरी कर लेते हैं कि हमने क्या-क्या पढ़ा अभी तक। तो as you see key point में हमने जो डिस्कस किया वो डेफिनेशन था हमारा कि कैसे डिफाइन करेंगे, जिसमें हमने कहा था कि cardiac muscular tissue एक टाइप का मस्कुलर टिश्यू है जो हमारे कहाँ पाए जाते हैं, कार्डि मायोकार्डियम, हार्ट के मायोकार्डियम लेयर में पाया जाता है। ठीक है, लोकेशन वही है, लोकेशन मतलब हार्ट में पाया जाता है। इसका स्ट्रक्चर में हमने पढ़ा था कि इसमें एक तरह के, इसमें जो सेल्स होते हैं वो ब्रांच्ड होते हैं, जिसका नाम होता है कार्डियोमायोसाइट्स। ठीक है, है ना, इसके सेल फाइबर जो होते हैं कार्डियोमायोसाइट्स होते हैं, जो ब्रांच्ड होते हैं, सिंगल न्यूक्लियर रहते हैं और माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाता है। इसके फंक्शन, इसके बाद हमने इसके फंक्शन में पढ़ा था कि फंक्शन क्या था। फंक्शन में बताया था हमने कि हार्ट को, हार्ट से पंप कर, हार्ट से ब्लड, ब्लड को प्लम्प, पंप करना और पूरे बॉडी में डिस्ट्रीब्यूट करना, यही cardiac muscular tissue का काम है। उसके बाद हमने पढ़ा था इसके different names या फिर अदर नेम्स। तो डिफरेंट नेम क्या क्या था हमने पढ़ा था cardiac muscular tissue का, उसका नाम, ठीक है, उसका नाम हम पढ़े थे, जैसे involuntary muscles tissue बताया गया था उसको, है ना, सेल्फ कंट्रोल बताए थे, तो नाम भी इसका रीज़न मैंने बताया था। उसके बाद हमने उसके रीज़न पे या फिर different name क्यों दिए गए हैं उसके ऊपर डिस्कशन किया था। तो I hope आपको ये सारे टॉपिक एकदम क्रिस्टल क्लियर हो गए होंगे। ओके बच्चों, तो कैसा लगा मेरे वीडियो कमेंट करना ना भूलिएगा, और हाँ अगर कोई डाउट है तो आप इनबॉक्स भी करना मत भूलिएगा। और ज़्यादा आप और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन या कोई टिप्स लेना चाहते हैं या फिर स्टडी के बारे में टिप्स लेना चाहते हैं, कोई नोट्स लेना चाहते हैं, तो दिए गए दिए गए लिंक पे आप विज़िट करिए, वहाँ पे आपको और भी ज़्यादा से ज़्यादा नोट और ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प मैं देने की कोशिश करूँगा। तब तक के लिए बाय बच्चों, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.